Dha lahore में एक Kanal का घर परचेज करना चाह रहे हैं और अगर आप चाह रहे हैं कि घर फर्निश्ड भी हो, यानी सिर्फ फर्निश्ड नहीं, टॉप नॉच की किस्म की उसमें फिनिशिंग हो और हाई एंड क्वालिटी की उसमें सारी चीज़ें लगी हों और आपका बजट भी नहीं है 14-15 करोड़, तो कोई परेशानी की बात नहीं है, क्योंकि आज जो घर मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ आपको बिल्कुल भी सोचने की ज़रूरत नहीं है कि एक Kanal का फुल फर्निश्ड घर हमें चाहिए हाई एंड फिनिशिंग के साथ, डीएचए की one of the best location पे, और हमारे पास 14-15 करोड़ भी नहीं है, क्योंकि फेज 6 में इस वक्त एक Kanal के फर्निश घरों की इतनी डिमांड हो रही है, तो परेशानी की बात नहीं है व्यूअर्स। आज जिस घर में मैं मौजूद हूँ ये एक Kanal का फुल फर्निश घर है जो कि मार्केट में मेरे पास आ चुका है सेल के लिए, 5 बेडरूम की अकोमोडेशन के साथ और खूबसूरत तरीन घर को बनाया हुआ है और जिसकी डिमांड है सिर्फ और सिर्फ 10.5 करोड़ रुपए, 10 करोड़ 50 लाख रुपए इसकी डिमांड है और प्राइस इसकी स्लाइटली नेगोशिएबल है। इस घर का कंप्लीट मैं आपको विजिट करवाऊंगा, सो मेक श्योर वीडियो आपने लास्ट तक देखनी है ताकि इस घर की सारी डिटेल्स आप जान सकें। बहुत खूबसूरत घर है, डीएचए फेज 7 की एक one of the best location पे। और अब चलते हैं इस घर के हाउस टूर की तरफ। व्यूअर्स, इस वक्त आप देख सकते हैं कि इसका जो एलिवेशन है वो कम्प्लीटली स्पेनिश आर्किटेक्चर पे इसको कंस्ट्रक्ट किया गया। थीम इसकी बाहर से आपको स्पेनिश देखने को मिलती है, लेकिन इस घर की सबसे खूबसूरत और ख़ास बात ही ये है कि बाहर से ये स्पेनिश है, लेकिन अंदर से इसकी जो फर्निशिंग लेवल है वो मॉडर्न कंटेम्प्रेरी डिज़ाइन पे की हुई है। बहुत खूबसूरत तरीके से घर को कंस्ट्रक्ट किया गया। राइट साइड पे आप जब घर में एंटर होते हैं तो ये है इसका लॉन एरिया, और इसका लॉन एरिया देखें कितना ज़्यादा डिफरेंट और यूनिक है। नॉर्मली आपने क्या देखा है कि राइट साइड पे दीवार के साथ या सामने या लेफ्ट साइड पे कंप्लीटली यहाँ पे प्लांटेशन की जाती है, लेकिन यहाँ पे आप देखेंगे कि इसका जो लैंडस्केप एरिया है वो बड़ा प्रॉपरली डिज़ाइन है। यही चीज़ होती है, यही फ़र्क होता है एक डिज़ाइनर घर में और एक नॉन डिज़ाइनर घर में। इधर से जब आप लेफ्ट होंगे, कार पोर्च इतना बड़ा है, 2 से 3 गाड़ियों को आप इजीली पार्क कर सकते हैं। सीलिंग डिज़ाइन आप इसका चेक कर लें, सामने भी प्लांट्स रखे हुए हैं और ये राइट साइड पे यहाँ से इसकी एंट्रेंस है और ये है खूबसूरत इसकी एंट्रेंस पाथवे। अच्छा, सामने जो इसका मेन एंट्रेंस डोर है उसको देख के आपको लग रहा होगा कि जिस तरह आप किसी किले में एंटर हो रहे हैं, यानी शाही किला टाइप जो होती है स्पेस, और राइट साइड पे बहुत खूबसूरत तरीके से मोज़ेक का काम किया हुआ है, ये आप चेक कर लें। अब हम चलते हैं घर के अंदर और इसका ज़बरदस्त था मैं आपको सीन चेक करवाता हूँ, और वो सीन है ये इसकी डबल हाइटेड लॉबी।
डबल हाइटेड लॉबी से लेके घर के बेडरूम से ईच एंड एवरीथिंग इस घर की इतनी परफेक्ट है और इतना ज़बरदस्त है घर कि मैं अगर आपको ये बताऊं कि ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। बहुत कम ऐसा होता है कि जब मैं बोलता हूं कि गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, साढ़े दस करोड़ में इस लेवल की फर्निशिंग का हाउस आप चेक कर रहे हैं, ये आप देख लें इसका ड्राइंग रूम और काफ़ी ज़्यादा स्पेशियस इसका ड्राइंग रूम है। सिटिंग कैपेसिटी यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, काफ़ी ज़्यादा लोग यहाँ पे इजीली एडजस्ट कर सकते हैं। सामने वॉल पे आप डेकोरेशन आर्टिकल देख लें, बहुत खूबसूरत कलर थीम का यहाँ पर यूज़ किया हुआ है। सेंटर में शैंडलियर और इधर से आप लेफ्ट होते हैं तो स्लाइडिंग डोर है जिसको ओपन करते ही इतने बड़े साइज़ का आपके पास टीवी लाउंज आ जाता है। और इस टीवी लाउंज का आप इंटीरियर चेक करें कितना खूबसूरत है। अभी थोड़ी देर पहले ही मैं ऑनर से मुलाकात कर रहा था तो उन्होंने बताया कि जिस लेवल की फर्निशिंग ये की गई है तो अच्छा खासा उनका इस पर खर्चा हुआ है। अब आप खुद देखें कि साढ़े दस करोड़ में इस लेवल का घर आपको मिल रहा है जिसकी फर्निशिंग चेक करें और फर्निशिंग के साथ साथ इस घर की फिनिशिंग इतनी ज़बरदस्त है कि जब आप यहाँ पे खड़े होकर फिजिकली इस घर को फील करेंगे तो आपको फिर आइडिया होगा कि मैं कितनी सच बात कर रहा हूँ आपसे। और व्यूअर्स, नॉर्मली आपने क्या देखा है कि लेफ्ट साइड पे ड्राइंग है, ड्राइंग के साथ डाइनिंग कर देते हैं या उस साथ ही आपको यहाँ पे लिविंग मिल जाता है या सामने लिविंग मिल जाता है, लेकिन इसका कॉन्सेप्ट थोड़ा सा डिफरेंट है। ड्राइंग के साथ टीवी लाउंज, टीवी लाउंज की भी सेपरेट एंट्रेंस है और यहाँ सामने इसकी डाइनिंग की एंट्रेंस है। राइट और लेफ्ट साइड पे बड़ा ही खूबसूरत फ्रेमवर्क किया हुआ है और इसकी खूबसूरती देखें कितना खूबसूरत इसका लेआउट है इस डाइनिंग एरिया का। राइट साइड पे वॉलपेपर है और डेकोरेशन का आर्टिकल है और उसी के साथ ये इसकी सेंटर टेबल देख लें, बहुत खूबसूरत कलर कॉम्बिनेशन, बहुत ही कोजी इन्वायरमेंट ओवरऑल यहाँ पे आप फील करते हैं। शैंडलियर है खूबसूरत और यहाँ लेफ्ट साइड पे स्लाइडिंग डोर है, यानी आप अपने डाइनिंग एरिया से बाहर से भी एक्सेस कर सकते हैं। मेन डोर सेंटर हो गया, वेरी राइट पे ड्राइंग, उसके आगे टीवी लाउंज और ये है इसका डाइनिंग एरिया। इधर से अब हम चलेंगे इस घर के फर्दर प्लान की तरफ। राइट साइड पे आप देखते हैं तो आपको किचन की एक्सेस के लिए डोर दिया गया है। किचन में आपको मेन एक्सेस की तरफ से लेके चलूंगा और इधर से अब हम चलेंगे इसके बेडरूम्स देखते हैं। आप ये स्पेस देखें कितनी ज़बरदस्त है। जब आप अपने बेडरूम्स की तरफ जाते हैं, सामने वाला बेडरूम भी बहुत खूबसूरत है और ये राइट साइड पे है इसका मास्टर बेडरूम। पहले हम ये देख लेते हैं फ्लोरिंग जिसमें कम्प्लीटली वुडन की है और काफ़ी ज़्यादा स्पेशियस, बहुत खूबसूरत। आप इसकी कलर कॉम्बिनेशन देखें कितनी ज़बरदस्त तरीके से की गई है। और यहाँ पे जब आप आते हैं आगे तो सामने मीडिया वॉल पे आपको सॉफ्ट कुशनिंग का काम मिलता है और वॉल पे है वॉलपेपर की फिक्सिंग। इधर से मैं आपको दिखाता हूँ इस बेड का कंप्लीट व्यू। और इधर से देखें आप, नीचे रग है, बहुत खूबसूरत तरीके से ओवरऑल इसका इंटीरियर किया गया है। बेड इसका इतना खूबसूरत है, सॉफ्ट कुशनिंग में ब्रास का भी काम किया हुआ है और बैक साइड पे वॉल पे भी ब्रास का काम है सॉफ्ट कुशनिंग में ही। इधर से राइट साइड पे आते हैं आगे तो ये है इसका अटैच्ड वॉशरूम, खूबसूरत हैंगिंग लाइट, वैनिटी देख लें और ये देख लें यहाँ पे भी ब्रास का काम है, कोरियान का काम है। सामने वॉल पे कंप्लीटली टाइलिंग के अंदर कितनी खूबसूरत तरीके से ब्रास को इंजेक्ट किया गया है। और राइट साइड पे यहाँ जकूजी को रखा हुआ है, ये आप देख लें जकूजी वेंटिलेशन के लिए यहाँ विंडोज भी दे दी गई हैं और ये है इसका क्यूबिकल शावर एरिया। एक और चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ, आप इसके डोर्स का डिज़ाइन देखें कितना खूबसूरत है कि वुड वर्क के अंदर आपको ब्रास और मिरर का भी यूज़ देखने को मिलता है। लेफ्ट साइड पे कंप्लीटली वार्डरोब की स्पेस है और सामने मिरर को लगाया हुआ है और ये है इसका हैंगिंग कमोड। इधर से जब आप बाहर आते हैं तो इसका कलर थीम देखें कितना खूबसूरत है। ना ये ज़्यादा ओवरलोडेड है, ना ही ये ज़्यादा इसका शाइनी शाइनी सा है कि जिस तरह लोग समझते हैं कि यार इतनी ज़्यादा हमें एम्बियंस, इतना ज़्यादा तेज़ कलर हमें नहीं चाहिए। बहुत ही कोजी इन्वायरमेंट है घर का ओवरऑल। और ये इसका कमाल का सीन मैं आपको दिखाता हूँ। जब आप इस बेडरूम से बाहर आए हैं तो इसका किचन चेक करें, कितना खूबसूरत किचन है जहाँ पे दो सिटिंग चेयर्स रखी हुई हैं और काफ़ी ज़्यादा स्पेस है। राइट साइड पे आप देखें कितनी ज़्यादा कैबिनेटरी स्पेस है और रेफ्रिजरेटर भी है, साथ में बेकिंग और माइक्रोवेव ओवन और काफ़ी ज़्यादा स्पेस ये देख लें आप। आपको यहाँ पर एक किस्म का यू शेप्ड में किचन मिलता है। सामने है इसका वॉशिंग बेसन और यहाँ पे फाइव स्टोव बर्नर, ऊपर किचन हुड और ये खूबसूरत हैंगिंग लाइट। साथ में यहाँ पे अगर आप सुबह नाश्ता वगैरह करते हैं या आपने ऑफिस जाना है या बच्चों ने जाना है आपके स्कूल और जल्दी जल्दी वो खाना चाहते हैं तो वो यहाँ पे भी सिटिंग करके ईजिली यहाँ से होकर जा सकते हैं। थोड़ा सा और आगे चलेंगे तो यहाँ राइट साइड पे है इसका सर्विस किचन और सर्विस किचन भी काफ़ी स्पेशियस है। इसकी थीम डिफरेंट रखी हुई है जिसमें आप देखेंगे वुडन टेक्सचर में यहाँ वार्डरोब्स है, three stove burner, kitchen hood है और उसी के साथ जब आप यहाँ मेन किचन की तरफ देखते हैं तो इधर जो इसकी कैबिनेट्स हैं उसकी जो यूवी शीट का कलर है वो बिल्कुल डिफरेंट है। व्यूअर्स, ये है इसका किचन और किचन से बाहर आएंगे तो सामने वॉल पे पेंटिंग और नीचे आपको कंसोल देखने को नज़र आता है। और ये है इसका सेकंड बेडरूम। आप चेक करें कितना खूबसूरत किस्म का इसका इंटीरियर किया हुआ है। आपने एक और चीज़ यहाँ नोट करनी है कि ये लोडेड भी नहीं लग रहा आपको और उसी के साथ साथ एट अ सेम टाइम आपको बहुत खूबसूरत किस्म का फील और आपको यहाँ पे एनवायरनमेंट प्रोवाइड करता है, जिसमें आप देखेंगे कि लेफ्ट साइड पे सामने जो इसकी मीडिया वॉल है ग्लास का काम है और वार्डरोब्स को बेडरूम के अंदर ही रखा गया है। इधर से जब आप सामने देखते हैं तो राइट साइड पे होते ही ये है इसकी बेड वॉल, खूबसूरत यहाँ पे इसका बेड प्लेस किया हुआ है और सामने बहुत ही कोजी और कंफर्टेबल सोफा है। और ये जो आपको मैं सीन दिखा रहा हूँ, सामने जो कर्टन्स हैं, कर्टन्स आप चेक करें कितने ज़बरदस्त तरीके से हैं जो कि मैच किए गए हैं इस बेडरूम के इंटीरियर के साथ। और एक और चीज़ आपने नोट करनी है, इसमें डाउलेंस कंपनी के आपको इन्वर्टर एसी भी लगे हुए मिलते हैं। ये इसका है अटैच्ड वॉशरूम, अटैच्ड वॉशरूम का लेआउट आप देख लें। और इधर से जब आप बाहर आते हैं तो इसका व्यू देखें कितना खूबसूरत व्यू आपको मिल रहा है। अगेन कंसोल आपको पूरे घर में जगह जगह पे और डेकोरेशन के आर्टिकल्स आपको देखने को मिलते हैं। ये कंप्लीट डिज़ाइनर हाउस है और बहुत ही खूबसूरत और टॉप नॉच किस्म की फर्निशिंग तो है, लेकिन जो इस घर का फिनिशिंग लेवल है वो भी अपनी मिसाल आप है। ऑनेस्टली आप किसी भी जगह देखेंगे, इसकी चाहे वॉल देख लें, इसकी फिनिशिंग देख लें, पेंट का इसका काम देखें, वॉलपेपर की फिक्सिंग देखें और उसी के साथ साथ आप इसके जो ये फर्नीचर है इसकी फिनिशिंग देखेंगे तो मज़ा आ जाएगा। इधर चलते हैं आगे और इसके जो फर्स्ट फ्लोर है उसको भी जाके देख लेते हैं। यहाँ से जब बाहर आएंगे आप तो ये सीन देखें आप इसकी लॉबी का, बहुत खूबसूरत शैंडलियर हैंग कर रहा है, सामने वाली वॉल पे मिरर का भी काम किया हुआ है और बैक साइड पे कम्प्लीटली वॉल को लगा, वॉल पे वॉलपेपर को लगाया हुआ है और ये ग्रेनाइट का टेक्सचर भी मैं आपको यहाँ से दिखा रहा हूँ। साथ में इसकी ये जो रेलिंग है, अच्छा मैं यहाँ से एक और चीज़ आपको बताता हूँ। नॉर्मली क्या आपने देखा होगा कि जो रेलिंग्स होती हैं घर के लॉबी की ऊपर फर्स्ट फ्लोर पे, उनका साइज़ नीचे होता है, लेकिन ये बड़ा ज़बरदस्त है और बच्चों के लिए तो बहुत ही सिक्योर है कि जब आप ऊपर आएंगे तो ये राइट साइड पे देखें इसका साइज़ कितना है, कितने ऊंचे साइज़ की ये स्पेस है कि अगर आपका बच्चा यहाँ पे खेल भी रहा है या छोटे बच्चे हैं तो आपको टेंशन लेने की तो ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। सामने जैसे ही आप इसकी विंडो ओपन करते हैं, ये है खूबसूरत किस्म का इसका बारबेक्यू एरिया, या जिसको आप ओपन टेरेस भी बोल सकते हैं। ऑनेस्टली इतनी ज़बरदस्त किस्म की यहाँ पे हवा चल रही है, अंदर जाने को दिल ही नहीं कर रहा घर के। एनी how चलते हैं और इस घर का फर्दर जो प्लान है वो देख लेते हैं। इधर से जब आप आगे बढ़ेंगे, अच्छा ये जो बेडरूम है इसमें इसकी फ्लोरिंग से लेके फर्निशिंग तक आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कि आप इसको क्या नंबर देते हैं। इतना खूबसूरत बेडरूम, ये चेक करें, नीचे फ्लोरिंग पे इसका टेक्सचर देखें और सामने काफ़ी बड़े साइज़ का बेड है सॉफ्ट कुशनिंग के साथ, जिसमें ब्रास का काम भी किया हुआ है। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही एलिगेंट किस्म की इसकी फर्निशिंग की गई है। और आप एक चीज़ लाजमी नोट कीजिएगा कि ये बाहर से स्पेनिश है, लेकिन जब बंदा घर में एंटर होता है तो एक बार सोचेगा ज़रूर कि यार मैंने बाहर क्या देखा था और अंदर आके क्या है। यानी आपको एक ही घर में दोनों थीम्स के एंजॉय करने का आपको भरपूर मौका मिलता है। और ये राइट साइड पे आप देख लें, ये है इसकी वार्डरोब। थोड़ा सा और आगे आएंगे तो वॉशरूम की बाकी स्पेस है, हैंगिंग कमोड, और ये देख लें वैनिटी, ऊपर एलईडी मिरर, सामने है इसका क्यूबिकल शावर रूम। सेंटर में मिरर को लगाया हुआ है कंप्लीटली, जिसमें बॉर्डर पे कंप्लीट आप देखेंगे ब्रास का काम किया हुआ है। और इधर से मैं आपको अगर ये दिखाऊं व्यू तो क्या ही शानदार किस्म का सीन आप एक्सपीरियंस करते हैं। ये देखें व्यूअर्स, ये था इसके फर्स्ट फ्लोर का फर्स्ट बेडरूम। और अब हम चलेंगे इसका फर्दर प्लान देखते हैं। ये सीन आप चेक करें कितना खूबसूरत लग रहा है। जो इसके शैंडलियर है ये जो नीचे हैंग कर रहा है, लेफ्ट साइड पे वॉल पे देखेंगे तो पेंटिंग है और इसी के साथ वुडन फ्रेम्स लगाए गए हैं। सामने वाली वॉल पे कंप्लीटली मिरर का काम है। और यहाँ से हम आगे चलेंगे, राइट साइड पे मैंने आपको ओपन टेरेस इसका दिखा दिया था। थोड़ा सा और आगे आते हैं तो पार्टीशन के आगे वाली साइड पे ये है इसके फर्स्ट फ्लोर का टीवी लाउंज। और टीवी लाउंज की फर्निशिंग देखें कितनी खूबसूरत है और ये जो चेयर्स हैं इसका डिज़ाइन देखें कितना खूबसूरत है। सेंटर टेबल भी बहुत ही नेक्स्ट लेवल है, ये चेक करें कितना ज़बरदस्त किस्म का इंटीरियर है। ओवरऑल आप वॉल पे चाहे पेंटिंग देखें, चाहे कंसोल देखें, चाहे इसमें पड़ी हुई कॉफ़ी टेबल्स या चेयर देखें, हर जगह ही आपको बहुत ही परफेक्ट नज़र आती है। सामने इसका प्रॉपर किचन है और किचन में मैं आपको दिखा दूं थ्री स्टोव हैवी किस्म के बर्नर भी लगे हुए हैं, ऊपर किचन हुड है, राइट साइड पे ये है इसका वॉश बेसन। और अब आप सोच रहे होंगे स्टोर रूम कहाँ है, तो ये है इसका स्टोर रूम।
लाइट मैंने ओपन कर दी है, सॉरी लाइट ऑन होती है, ओपन नहीं होती। ये मैं आपको दिखा देता हूँ, ये आप चेक कर लें। एक और मज़े का सीन अभी दिखाना बाकी है और वो है इसका साइड टेरेस किचन के साथ ही, और ये लॉन्ड्री एरिया भी प्रॉपर बना हुआ है। यानी इन केस अगर यहाँ पे किसी किस्म का सफोकेशन आप सोचते हैं कि सफोकेशन होगी, या अगर हम यहाँ पे कुकिंग करेंगे तो यहाँ पे स्मेल वगैरह हो सकती है, कोई भी मसला हो जाएगा, तो उसकी टेंशन आपको लेने की ज़रूरत नहीं है। विंडो भी आपको दे दी है, राइट साइड पे यूपीवीसी का आपको डोर भी दे दिया है, और ये जो किचन हुड है ये तो होता ही इसी पर्पज़ के लिए है कि किसी किस्म की यहाँ पे स्मेल वगैरह रुके नहीं। और यहाँ से मैं आपको ओवरऑल इसका लेआउट दिखा रहा हूँ, और ये है सामने इसकी मीडिया वॉल। अच्छा, मीडिया वॉल पे आप देखेंगे सेंटर में टाइल्स हैं और लेफ्ट साइड पे ग्लास का काम है, जिसके बॉर्डर पे कंप्लीटली कंप्लीटली आप देख रहे हैं ब्रास है, और उसके आगे सॉफ्ट कुछ नहीं। ये चीज़ होती है, ये ऐसे पॉइंट्स होते हैं जहाँ पे जो घर का ओनर है वो बड़े पैसे बचा सकते हैं, लेकिन घर की खूबसूरती पे कंप्रोमाइज़ कर जाते हैं। लेकिन यहाँ से पता लगता है कि बनाने वाले ने कितने दिल से और कितनी खूबसूरती से और नीयत के साथ इस घर को बनाया कि किसी तरीके से कमी नहीं छोड़ी है। आगे चलेंगे तो यहाँ से आप देखते हैं इसका सेकंड बेडरूम, और ये भी बहुत बड़े साइज़ का बेडरूम है। इसका आप फर्निशिंग लेवल देखें, सामने डार्क ब्लैक कलर का यहाँ पे बेड है जिसमें आप देख रहे हैं अगेन आपको ब्रास की काफ़ी खूबसूरत स्ट्रिप्स देखने को मिलती हैं। और ये मैं क्लोजअप करके आपको इसकी बेड वॉल दिखा रहा हूँ। अगेन आप देख लें कितना खूबसूरत काम किया हुआ है घर में। और यहाँ से लेफ्ट होंगे तो ड्रेसिंग टेबल है, और ये लेफ्ट साइड पे है इसकी मीडिया वॉल। आगे चलते हैं और इसका वॉशरूम देख लेते हैं। मैट टेक्सचर में यहाँ पे टाइल्स हैं, जकूजी को रखा हुआ है और वैनिटी है। ये कॉर्नर पे आप व्यू कर रहे हैं इस वक्त क्यूबिकल शावर एरिया है, हैंगिंग कमोड, खूबसूरत हैंगिंग लाइट, और ये सीलिंग का डिज़ाइन भी मैं आपको दिखा दूं जिसमें सेंटर में आप देखेंगे ग्लास का काम किया हुआ है। राइट साइड पे वार्डरोब की स्पेस है कंप्लीटली। और एक और मैं आपको चीज़ दिखाऊं, ये टाइल देखें, टाइल का टेक्सचर कितना खूबसूरत है। ये थ्री डी टेक्सचर है और ओवरऑल बहुत ज़बरदस्त किस्म की फिनिशिंग देते हैं। यहाँ से अगेन आप इसका व्यू देख रहे हैं इसके बेडरूम का। ये काफ़ी बड़े साइज़ का बेडरूम है और जो फर्स्ट बेडरूम मैंने आपको दिखाया वो भी काफ़ी बड़े साइज़ का था। और ये मैंने यहाँ से कर्टन को साइड पे किया तो यहाँ से आप अपने डायरेक्टली ओपन टेरेस को भी एक्सेस कर सकते हैं। इधर से हम आगे आएंगे और राइट साइड पे होते हैं तो फर्स्ट फ्लोर का थर्ड बेडरूम, जबकि ये इस घर का फिफ्थ बेडरूम बनता है। अब आपने एक चीज़ नोट की होगी कि पूरे घर में जितने भी बेडरूम्स आपने देखे हैं सबकी थीम बिल्कुल डिफरेंट है, चाहे सीलिंग डिज़ाइन हो, चाहे कलर कॉम्बिनेशन हो, चाहे कुछ भी हो। सीलिंग डिज़ाइन की भी मैं बात कर रहा हूँ, आप बेशक वीडियो को पीछे करके जाके देख सकते हैं। जितने बेडरूम आपने देखे हैं सब में डिफरेंट लेवल का काम किया हुआ है और टॉप नॉच किस्म की फर्निशिंग के साथ साथ फिनिशिंग का लेवल भी बहुत खूबसूरत है। और ये मैं आपको सीन दिखाऊं, अब आप ये देखें कि कितना खूबसूरत यहाँ पे ये देखें, मैं आपको यहाँ कॉर्नर से दिखाता हूँ। साइड टेबल्स हैं बेड की। ये ओवरऑल है इस बेडरूम का व्यू और इधर से सामने आप देखेंगे तो ड्रेसिंग टेबल भी है, ऊपर मिरर है। अगेन यहाँ पे मीडिया वॉल में ग्लास का काम किया हुआ है और यहाँ कंसोल, ऊपर पेंटिंग। इस बेडरूम में भी आपको वार्डरोब्स बेडरूम के अंदर ही मिलती हैं, ये आप देखें। और व्यूअर्स ये है आपका अटैच्ड वॉशरूम, सामने शावर एरिया है और बहुत ही फाइन फाइन यहाँ पे टाइल वर्क किया हुआ है, बहुत खूबसूरत यहाँ वैनिटी बनाई हुई है। आगे है इसका कमोड कंसील्ड फिक्सिंग के साथ और ये है इसका एलईडी मिरर। सो व्यूअर्स ये है ओवरऑल इस घर का हाउस टूर, पूरा घर आप देख चुके हैं। और अगेन मैं इस चीज़ को रिपीट कर रहा हूँ कि इस प्राइस पे इस फर्निशिंग लेवल का घर बार बार देखने को नहीं मिलता है। बहुत ही खूबसूरत फर्निशिंग की हुई है। 10 करोड़ 50 लाख रुपए इस घर की डिमांड है। और अगर आप मार्केट से फेमिलियर हैं या नहीं भी हैं तो मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि आप इस घर को ज़रूर कंसीडर करें, क्योंकि फेज़ सेवन की बहुत ज़बरदस्त लोकेशन पे घर बना हुआ है, जिसके सराउंडिंग्स में भी काफ़ी ज़्यादा घर बने हुए हैं और लोग लिविंग कर रहे हैं। व्यूअर्स इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। मेक श्योर Property Locator को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि इन फ्यूचर भी आपको मज़ीद खूबसूरत घरों की और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ मिलती रहें। मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पे भी चल रहा होगा और डिस्क्रिप्शन में भी नंबर है इस घर के विजिट के लिए और फर्दर इन्फॉर्मेशन के लिए आप मेरे से राब्ता कर सकते हैं। अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। बहुत शुक्रिया।